नमस्कार दोस्तों, Gargi Classes पर आपका स्वागत है। हम बात कर रहे थे राजस्थान के पॉलिटिकल और एडमिनिस्ट्रेटिव सेटअप में, और आज का टॉपिक है हमारा जिसमें हम बात करेंगे Legal Rights के बारे में। देखो, राजस्थान की बात करें तो दो इंपॉर्टेंट Legal Rights की बात बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, जिनमें फर्स्ट है Rajasthan Public Service Guarantee Act, जिसमें पब्लिक सर्विस की गारंटी दी जा रही है, ठीक है, कि जनता की सेवा कैसे की जाए, ठीक है। दूसरा है Rajasthan Public hearing rights act 2012। इसमें क्या है कि जनता की अगर कोई भी ग्रीवेंसेज हैं, उन ग्रीवेंसेज को सुना जाए, उन कंप्लेंट्स को सुना जाए और उनका सोल्यूशन दिया जाए जनता को, ठीक है। तो इन दोनों एक्ट्स के बारे में इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले नोट्स से रिलेटेड एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन, जो भी नोट्स आपको रिक्वायरमेंट है इनमें से देख सकते हो। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लो, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है। Gargi Classes RPSC search कर सकते हो या फिर आप टेलीग्राम पे खुद डाउनलोड करके, ठीक है। और वर्ल्ड ज्योग्राफी के भी नोट्स रेडी हैं RPSC पॉइंट ऑफ व्यू से। तो चलिए स्टार्ट करते हैं RAS पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। और आपके सिलेबस में जो कंटेंट है उसी को आप पढ़ें, ठीक है। बहुत बार कमेंट आते हैं कि सर एसआई की प्रिपरेशन कर रहा हूँ, कोई बोलते हैं कॉलेज लेक्चरर की प्रिपरेशन कर रहे हैं हम लोग सर। RAS के लिए तो देखो हॉलिस्टिकली पूरा पढ़ना है, एक भी चीज़ नहीं छोड़नी है। और बाकी दूसरी एग्जाम्स की अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हो तो आपको अपने सिलेबस को साथ में लेकर के चलना है। सिलेबस में जो कंटेंट गिवन है वो ही चीज़ें पढ़नी है, एडिशनल कुछ कोई चीज़ें पढ़ने की ज़रूरत है नहीं, ठीक है। और यूँ मानो कि अगर एक्सप्लिसिटली लिखा हुआ नहीं है, केवल ये लिखा हुआ है राजस्थान जीके, तो इसमें देखो Rajasthan geography, history, art and culture, इन चीज़ों को तो आपको कवर करना है ही। और पॉलिटिकल एडमिनिस्ट्रेटिव सेटअप को भी देख लो, ज़्यादा कुछ है नहीं। आज का ये 20वां वीडियो है और ज़्यादा कुछ बड़ी पीडीएफ है नहीं इसकी, ठीक है। तो चलिए चलते हैं मेन कंटेंट पे, स्टार्ट करते हैं डिस्कशन को। तो अगर सबसे पहले बात आ जाती है Legal Rights का मतलब क्या होता है। देखो, कानूनी अधिकार, Legal Rights का मतलब हो गया कानूनी अधिकार, कि सरकार के द्वारा कुछ कानून बनाए गए और उन कानूनों के तहत राज्य सरकार और उसके दू-, दूसरे ऑफिसर्स, ऑफिसर्स हैं, उनकी एक ड्यूटी बन गई है कि जो सिटीजन्स हैं उनके डिमांड को पूरा किया जाए, और वो भी एक टाइम बाउंड मैनर में, ठीक है। तो दो Legal Rights की हम बात कर रहे हैं फिलहाल। फर्स्ट लीगल राइट है that is Rajasthan Public Service Guarantee Act 2011। इसमें देखो पब्लिक सर्विसेज देनी ये एक इंपॉर्टेंट ड्यूटी रहेगी सरकार के जो जितने भी ऑफिशियल्स हैं उनके द्वारा, और वो भी एक टाइम बाउंड मैनर में, ठीक है। अब ये सर्विसेज की गारंटी देना एक इंपॉर्टेंट चीज़ हो जाती है, क्योंकि आपने भी कभी नोटिस किया होगा कि आप जाते हो कहीं पर, आप कुछ इन्फॉर्मेशन लेना चाह रहे हो, ठीक है, किसी भी ऑफिस से या कुछ भी एक्टिविटी, कोई भी प्रोजेक्ट से रिलेटेड कोई भी इन्फॉर्मेशन आप चाहते हो, तो वहाँ पर आपको इन्फॉर्मेशन देने से अगर मना कर दी जाती है, तो ऐसे में आपको एक गारंटी तो मिलनी चाहिए ना कि भाई हमें अधिकार आपने दिया है, उसके बावजूद सरकारी दफ्तर के लोग जो हैं वो हमारी बात नहीं सुनते हैं, तो वहाँ पर आपको कोई गारंटी मिले तब जाके काम हो पाएगा।
इसी चीज़ को ध्यान में रख करके ये पब्लिक सर्विस गारंटी एक्ट है 2011 का। इस एक्ट के तहत लगभग 153 सर्विसेज को कवर किया जाता है और टोटल 18 डिपार्टमेंट्स आते हैं जो कि स्टेट गवर्नमेंट के अंडर में काम कर रहे हैं। इसमें 153 सर्विसेज में से 11 सर्विसेज हैं लोकल सेल्फ गवर्नमेंट से एसोसिएटेड, ठीक है, जिसमें लोकल सेल्फ गवर्नमेंट में पंचायती राज इंस्टीट्यूशन भी आ गए और अर्बन लोकल बॉडीज भी आ गई, जिनके बारे में हम प्रीवियस वीडियोस में बात कर चुके हैं। मध्य प्रदेश पहला स्टेट था इंडिया में जिसने इस तरीके के प्रोविजन किए थे पब्लिक को सर्विस की गारंटी देने की बात। और राजस्थान की अगर बात करें तो राजस्थान ने पहल मतलब राजस्थान ने इम्प्लीमेंटेशन जब किया तो हमारे यहाँ पर प्रोविजन कर दिया पेनल्टी इम्पोजिशन, कि मान लो जो भी डेजिग्नेटेड अथॉरिटी है, ठीक है, किसी एक ऑफिसर को अपॉइंट कर दिया जाता है, अथॉरिटी दे दी जाती है कि पब्लिक सर्विस से रिलेटेड अगर कोई भी इशू आता है तो उसको आप टैकल करोगे। हर एक डिपार्टमेंट में हर एक लेवल पे अपॉइंट किया जाता है, ठीक है। तो अगर वो वहाँ पर इंफॉर्मेशन देना या सर्विस देने में वो डिनाई कर देते हैं, और या फिर जो कंप्लेन करने वाला इंडिविजुअल उसको लगता है कि यहाँ पर मेरी बात नहीं सुनी जा रही है, तो उस केस में उस ऑफिसर के अगेंस्ट में पेनल्टी लगाई जाएगी। और पेनल्टी भी किस केस में है वो मैंने बता दिया कि अगर सर्विस प्रोवाइड करने में वो फेल कर दे या फिर वो जानबूझकर डिले कर दे, ठीक है, या देखो फेल कर दे कि हाँ भाई हम तो नहीं कर रहे हैं, या इग्नोर कर दे, तब तो सीधा सीधी जिम्मेदारी बनेगी उस ऑफिसर की कि भाई आपने ऐसा क्यों नहीं किया टाइम पे। और दूसरी चीज़ डिले कर दे जानबूझ करके कि हाँ डेफर पे डेफर किया जा रहा है, डेफरमेंट पे डेफरमेंट किया जा रहा है, वही बात तारीख पे तारीख वाली बात आ गई, समझ गए। तो उससे क्या हो जाता है कि वहाँ पर फिर आपने justice delayed is justice denied, आपने सुना होगा ये कोट कि अगर आपने न्याय में देरी कर दी मतलब आप न्याय नहीं कर रहे हो, तो वो चीज़ हो गई। तो ऐसे में चलते हैं पेनल्टी इंपोजिशन का प्रोविज़न किया हुआ है। इस एक्ट का मेन एम क्या है? एक तो करप्शन को रिड्यूस करना, क्योंकि पब्लिक कुछ भी अगर चाह रही है, जानना चाह रही है, सरकार को कौन इलेक्ट करता है? गवर्नमेंट, पब्लिक ही करती है। तो ऐसे में सरकार की अकाउंटेबिलिटी और ट्रांसपेरेंट मैनर में काम करे, उसके लिए ये सर्विस का जो एक्ट है जिसमें गारंटी दी गई है, तो ऐसे में इसका मेन मुद्दा क्या हो गया? करप्शन को रिड्यूस करना। अब करप्शन में कोई पैसा ही लेन देन का नहीं होता है कि हाँ भाई पैसे दे दिए काम करा दिए। करप्शन का मतलब हो गया कि कोई भी माल प्रैक्टिसेस परफॉर्म की जा रही है, कहीं पर भी कुछ कुछ किसी एक particular segment of the society के लिए अगर कोई गलत चीज़ें की जा रही है गवर्नमेंट ऑफिस में, तो वो भी एक तरीके का करप्शन है। जितनी ड्यूटी एक ऑफिसर की होनी चाहिए उससे वो कम ड्यूटी दे रहा है, वो भी एक तरीके का करप्शन है। ये सारी चीज़ें तो गवर्नमेंट ऑफिशियल्स के बीच में अगर करप्शन ज़्यादा है तो उस करप्शन को रोकने का मेन टारगेट है, ट्रांसपेरेंसी को इंक्रीज करना है और ज़्यादा से ज़्यादा अकाउंटेबिलिटी हो पब्लिक के टुवर्ड्स, ये इंश्योर करना है इस एक्ट का मेन एम, ठीक है। नोडल डिपार्टमेंट की बात करें स्टेट गवर्नमेंट में तो administrative reforms and coordination department जो है वो नोडल डिपार्टमेंट के तौर पे काम करता है इस Rajasthan Public Service Guarantee Act 2011 के लिए, ठीक है। और इसके अलावा जो हमने अभी देखे 18 डिपार्टमेंट्स, उनमें कुछ इंपॉर्टेंट डिपार्टमेंट्स के नाम यहाँ पर हैं। रेवेन्यू डिपार्टमेंट हो गया, ट्रांसपोर्टेशन से रिलेटेड डिपार्टमेंट है, एनर्जी, मेडिकल, पुलिस डिपार्टमेंट हो गया, लोकल बॉडीज, सेल्फ गवर्नमेंट जिसकी हमने बात की, Panchayati Raj institutions and urban local bodies वाला डिपार्टमेंट हो गया, एजुकेशन डिपार्टमेंट हो गया, पब्लिक हेल्थ डिपार्टमेंट हो गया, engineering, urban development, housing, food, finance, social justice and empowerment, public construction, water resources, district administration, ये सारे डिपार्टमेंट्स आ जाते हैं इस एक्ट के तहत। टोटल है कितने? 18। टोटल सर्विसेज कितनी कंसिडर की जा रही है? 153। तो ये चीज़ें आप ध्यान रखोगे, ठीक है। इसके अलावा अगर चलें कुछ इंपॉर्टेंट प्रोविजंस की बात करें इस पर्टिकुलर एक्ट की जिसमें हम बात कर रहे हैं, guarantees delivery of the public service act 2011। इसमें देखो हर एक डिपार्टमेंट में एक शेड्यूल होगा, ठीक ठीक है, और उस शेड्यूल के तहत एक पर्सनल को अपॉइंट किया जाएगा जो कि कंप्लेंट्स को लेगा कि हाँ जी पब्लिक को कौन सी सर्विस की रिक्वायरमेंट है। फिर आप देखोगे ये जो एम्प्लॉय, अथॉराइज्ड एम्प्लॉय जो होगा वो एक्नॉलेज करेगा कि हाँ जी मेरे पास में कंप्लेन आ गई, और कंप्लेन करने वाले इंडिविजुअल को रिसिप्ट दी जाएगी कि एप्लीकेंट को कि हाँ जी आपकी कंप्लेन रजिस्टर कर ली गई है और आपकी कंप्लेन को हम इस पर्टिकुलर डेट के अंदर अंदर, इन दिनों के अंदर अंदर हम आपकी कंप्लेन को एड्रेस कर लेंगे। तो डेडलाइन भी वहाँ पे उस रिसिप्ट में दे दी जाएगी। इससे क्या होगा कि वो इंडिविजुअल बार बार चक्कर ना काट करके जो डेडलाइन दी हुई है उस टाइम पर ऑफिस में आके अपनी इंक्वायरी कर लेगा आने वाले टाइम पे, एक बार एप्लीकेशन रजिस्टर होने के बाद। अब आप देखो कि जो टाइम मैनर, टाइम डेडलाइन दी हुई है उसी टाइम के अंदर अंदर सर्विस सर्विस अवेल करानी ज़रूरी है, ये ध्यान रखें। अगर किसी भी केस में डिले कर दिया गया या इन्फॉर्मेशन या फिर जो भी सर्विस प्रोवाइड करनी है वो सर्विस देने में देरी कर दी या नहीं दी गई, तो ऐसे में वो डेजिग्नेटेड ऑफिसर्स हैं जिसने वहाँ पे सर्विस के लिए रजिस्ट्रेशन लिया था वो उससे सवाल कर सकता है। मतलब सिटीजन जो है जिसने कंप्लेन की है उस डेजिग्नेटेड ऑफिसर से पूछ सकता है कि भाई आप इतना डिले क्यों कर रहे हो, मुझे लिखित में जवाब दो, ठीक है ना। साथ में टाइम भी दिया जाएगा कि हाँ अपील भी कर सकता है। जैसे कि मान लो कि जो पर्टिकुलर टाइम पीरियड वहाँ पर गिवन है उस डेडलाइन के अंदर जो लिख दिया उन्होंने ऑफिसर ने, ठीक है, शुरुआत में जब उन्होंने एंट्री रजिस्ट्रेशन दिया कि हाँ पंद्रह दिन में पाँच दिन में आपकी बात की जवाब मिल जाएगा, पर वो जवाब नहीं दिया जाता है, तो उस टाइम के जस्ट बाद में आप देखोगे एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड होगा जिसमें वो जाकर के आप वो अपील कर सकते हैं, ठीक है। मतलब जो डेजिग्नेटेड ऑफिसर है उसने अगर टाइम पे नहीं एड्रेस किया, सर्विस नहीं प्रोवाइड की, तो उसके अगेंस्ट में आप कह सकते हो कि अपील की जा सकती है, उसके खिलाफ में कार्रवाई की जा सकती है कि मुझे सर्विस नहीं दी गई और जानबूझ करके देरी की गई है। तो डेजिग्नेटेड ऑफिसर जो है वो देखो नॉर्मल कंडीशंस में तो क्या करते हैं कि कोई भी अगर कंप्लेन आती है उनके पास में, ठीक है, जो भी सर्विस प्रोवाइडिंग प्रोवाइड करने वाले डेजिग्नेटेड ऑफिसर है पर्टिकुलर डिपार्टमेंट में, उनकी ड्यूटी क्या रहेगी कि वो रेलेवेंट इन्फॉर्मेशन को डिस्प्ले पे ओपन करेंगे, चाहे वो वेब पोर्टल हो या फिर जो स्टाफ की बात करें या फिर जहाँ पर ऑफिस है उसके इंफॉर्मेशन बोर्ड के ऊपर वहाँ पर नोटिस बोर्ड पे डिस्प्ले किया रहेगा कि हाँ जी ये इन्फॉर्मेशन फला आदमी के द्वारा इतनी डेट को मांगी गई थी, ठीक है। साथ में ये भी बताया जाएगा कि कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट होती है अगर आपको कंप्लेन रजिस्टर करानी है या फिर आप कोई सर्विस लेना चाहते हो, तो ऐसी परिस्थिति में आपको वहाँ पर मेंशन कर दिया जाएगा डेजिग्नेटेड ऑफिसर के द्वारा कि डॉक्यूमेंट क्या-क्या आपको अटैच करने पड़ेंगे, तब जाकर के वो सर्विस अवेल हो पाएगी। इसके अलावा कोई फीस चार्ज नहीं की जाएगी, ठीक है, चाहे फर्स्ट अपील की बात करो चाहे सेकंड अपील की बात करो या रिवीजन रिक्वायरमेंट की कि हाँ सर्विस जो मैंने मांगी थी वो आपने मिसअंडरस्टैंड कर ली, आप मुझे करेक्ट सर्विस प्रोवाइड करो, करेक्ट मेरी जो ग्रीवेंसेज हैं उनको एड्रेस करो करेक्टली, ठीक है। फर्स्ट अपील की जा सकती है कि जैसे ही डेडलाइन टर्मिनेट हो, जैसे कि आपने देखा कि जो डेजिग्नेटेड ऑफिसर है किसी भी डिपार्टमेंट में जिसमें जाकर के एक एप्लीकेंट अपनी एप्लीकेशन डालता है और वो माँगता है कोई सर्विस, और उस सर्विस को वहाँ पर उस एप्लीकेशन को लेते ही रिसिप्ट पर डेट लिख के दे दी जाएगी एप्लीकेंट को कि इस तारीख से पहले पहले आपकी प्रॉब्लम सॉर्ट आउट कर दी जाएगी। अब वहाँ पर उस एप्लीकेंट की प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट अगर नहीं किया जाता है तो ऐसे में वो एप्लीकेंट अपील कर सकता है। फर्स्ट लेवल की अपील जो होगी वो जैसे ही डेडलाइन टर्मिनेट हो, उस जो रिसिप्ट मिली थी ना उस एप्लीकेंट को, उसमें जो डेट लिखी हुई है वो जैसे ही टर्मिनेट होगी उससे आने वाले 30 दिन के अंदर अंदर अपील की जा सकती है। एक तो ये ध्यान रखें आप। और अपीलेट अथॉरिटी जो है वो ऑर्डर भी कर सकता है कि हाँ जी जो जो, अ, डेजिग्नेटेड अथॉरिटी है, जो ऑफिसर है जिसने ढंग से काम नहीं किया तो उसके अगेंस्ट में फ़ाइन भी लगाए जा सकते हैं, तो अपील को रिजेक्ट भी कर सकती है अपीलेट अथॉरिटी, ठीक है, जिसमें आप अपील कर सकते हो। फिर मान लो कि आप फर्स्ट अपील से भी संतुष्ट नहीं हो तो सेकंड अपील भी की जा सकती है। वो कब? जब फर्स्ट अपील का डिसीजन आपके पास में आ गया, या तो वो ऑर्डर दे देंगे या फिर रिजेक्ट कर देंगे। अब अगर आप उनसे संतुष्ट नहीं हो उस चीज़ से तो आप 60 दिन के अंदर अंदर, जिस दिन डिसीजन आ जाए ना फर्स्ट अपील का, उसके 60 दिन के अंदर अंदर आप अपील कर सकते हो सेकंड टाइम। तो ऐसे में अपील के लिए पूरा टेन्योर कितना मिल गया आपको? 30 और 60, 90 दिन, मतलब 3 महीने तक आप अपनी सर्विस की डिमांड के लिए कोशिशें कर सकते हो अपनी तरफ से पूरा। और नॉर्मली आप देखोगे जो स्टिपुलेटेड टाइम है ना, जिसकी बात हम कर रहे हैं कि हाँ कितने दिनों के अंदर सर्विस प्रोवाइड करनी होगी उस डेजिग्नेटेड अथॉरिटी के द्वारा, जब भी कोई एप्लीकेंट अपनी एप्लीकेशन या कंप्लेन रजिस्टर करता है तो वो डिपेंड करता है देखो कैसी सर्विस आपको चाहिए है। आपको कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए मान लो पोस्टमार्टम से रिलेटेड, तो वो 45 दिन तक भी जा सकती है, मैक्सिमम 45 दिन है, और मिनिमम हो सकता है आपको कुछ घंटों के अंदर अंदर ही सर्विस प्रोवाइड कर दी जाए। वो डिपेंड करता है कि सर्विस कौन सी आप डिमांड कर रहे हो। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट प्रोविजंस हैं ये जो एक्ट है 2011 का, उससे संबंधित।
अब अगर बात करें Rajasthan Public Service Guarantee Act 2011 के तहत, तो देखो इसमें पेनल्टी डेजिग्नेटेड ऑफिसर अगर फेल हो जाता है इन्फॉर्मेशन या सर्विस रिक्वायर्ड जो भी है डिमांड की जा रही है उसको फुलफिल करने में, तो पाँच सौ रुपये मिनिमम पेनल्टी लगेगी और ज़्यादा से ज़्यादा पाँच हज़ार रुपये तक लग सकती है। साथ में जितने दिन चक्कर कटाए गए हैं एप्लीकेंट को उसके हिसाब से पर डे ढाई सौ रुपये के हिसाब से भी चार्ज किया जा सकता है, जो कि पाँच हज़ार रुपये तक जा सकता है। कहने का मतलब पेनल्टी मिनिमम पाँच सौ रुपये है, मैक्सिमम जा सकती है पाँच हज़ार तक, ठीक है। या तो जो अपीलेट अथॉरिटी है वो सीधा ये इस तरीके से फाइन इंपोज कर देगी, या फिर एक तरीका क्या है कि ढाई सौ रुपये पर डे के हिसाब से पेनल्टी लगनी शुरू हो जाएगी, जो कि ज़्यादातर कितनी कहाँ तक जा सकती है, मैक्सिमम पाँच पाँच हज़ार रुपये तक। अब ये जो पेनल्टी लगा दी गई तो उस डेजिग्नेटेड ऑफिसर जिसको अपॉइंट किया गया है सर्विस प्रोवाइड करने के लिए डिपार्टमेंट के अंदर, तो उसकी सैलरी में से डिडक्ट होगा, ये ध्यान रखें आप, ठीक है। Deduction from the salary of the officer, ठीक है। और जो डिडक्शन होगा और ये जो पाँच हज़ार रुपये तक का जो भी फाइन लगाया गया है, ये कॉम्पनसेशन के तौर पे एप्लीकेंट को दे दिया जाएगा कि भाई आपका टाइम इस ऑफिसर ने ख़राब किया तो इसके बदले में आपको ये हर्जाना दिया जाता है। इस एक्ट की अगर बात करें तो स्टेट गवर्नमेंट के डिपार्टमेंट ही नहीं, इसके अलावा कोई बॉडी बोर्ड्स हैं, यूनिवर्सिटी है, कॉरपोरेशंस हैं, मतलब जहाँ जहाँ पर भी स्टेट गवर्नमेंट की फंडिंग जाती है ना, वो सारे डिपार्टमेंट्स इसके अंडर में आ जाते हैं, ठीक है। और इसके लिए इंटीग्रेटेड कॉल सेंटर भी स्टैब्लिश किया, जिसका टोल फ्री नंबर ये है अठारह सौ एक सौ अस्सी सिक्स वन टू सेवन, ठीक है। तो ये तो देखो हो गया हमारा Rajasthan Public Service Guarantee Act 2011। अब चलते हैं दूसरे लीगल राइट पे। नेक्स्ट लीगल राइट है that is Rajasthan Public hearing rights act 2012। इसमें क्या हो गया, आप सिंपल सी जैसे स्टेटमेंट से पता पड़ रहा है, पब्लिक हियरिंग मतलब जनता की आवाज़ सुनी जाएगी कि मान लो किसी को भी कोई भी सरकारी ऑफिसर या किसी भी सरकारी डिपार्टमेंट से किए हुए कुछ एक्शंस के चलते कोई भी सिटीजन अगर परेशान है या कोई अपनी इशू को एड्रेस करवाना चाहता है कि हाँ जी मेरी ये प्रॉब्लम है, इस प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट करो, तो उसके लिए पब्लिक हियरिंग का एक एक्ट बनाया हुआ है। देखो अगस्त फर्स्ट 2012 को राजस्थान ने अपनी तरफ से एक, आप कहोगे कि एक एग्जीक्यूटिव एग्जीक्यूटिव ऑर्डर के बेसिस पे या फिर जो लेजिस्लेशन तैयार किया, मतलब सरकार की तरफ से एक इनिशिएटिव लिया गया और उसके तहत कानून बनाया गया, ठीक है, legislation on the basis of the executive orders, right. तो उसके उसमें आप देखोगे सिटीजन्स को एंटाइटल किया गया है कि उनको टाइम बाउंड मैनर में लीगल रेमेडीज प्रोवाइड की जाएगी अगर उनको कोई भी गवर्नमेंट सर्विसेज से संबंधित कोई भी ग्रीवेंसेस हैं, मतलब उनको अगर कहीं पे भी परेशानी हो रही है तो उस परेशानी से संबंधित उनकी सुनवाई होगी कि हाँ आपको क्या प्रॉब्लम है, आप अपनी प्रॉब्लम को हमें बताइए। तो पहला तो क्या था, फर्स्ट आर्टिकल 2011 का जो एक्ट था उसमें तो प्रोविज़न ये थे कि वहाँ पर सिटीजन्स को कोई सर्विस की डिमांड हो, अब सर्विस की डिमांड उनको हो जी हो गई, सर्विस उन्होंने ले ली, अब सर्विस में उनको परेशानी हो रही है गवर्नमेंट के डिपार्टमेंट से, तो ऐसे में उनको वो कहाँ पर जाकर के अपनी बात बोलें, अगर कोर्ट्स में जाएं तो लंबे समय तक लिटिगेशन पे लिटिगेशन लगते रहते हैं, डिले पे डिले होता रहता है। तो जो एग्जीक्यूटिव है, that mean सरकारी जो लोग हैं, उनके अकाउंटेबिलिटी फिक्स करने के लिए ये हियरिंग संबंधी हाँ कि भाई सुनवाई का भी अधिकार मिलना चाहिए। आप देखोगे Legal Rights को इंश्योर करने के लिए हर एक ऑफिस में या हर एक डिपार्टमेंट में एक पब्लिक हियरिंग ऑफिसर को अपॉइंट करने का प्रोविजन किया गया इस एक्ट में, पीएचओ। जैसे कि प्रीवियस में क्या था, एक डेजिग्नेटेड डेजिग्नेटेड अथॉरिटी जिसका काम क्या था कि जितनी कुछ भी सर्विसेज डिमांड की जा रही है उन सर्विसेज को आप वहां पर एंटरटेन करोगे, नहीं करते हो तो फिर हमने प्रोसीजर देखा ही। अब मान लो सर्विसेज ले ली, तो ऐसे में अगर पब्लिक को कोई परेशानी है तो उसको सुनेगा कौन? तो पब्लिक हियरिंग ऑफिसर जो है वो अपॉइंट किया जाएगा गवर्नमेंट ऑफिस ऑफिसेज में, डिपार्टमेंट में। अब आप देखोगे कि कोई भी सिटीजन अगर सर्विसेज से सेटिस्फाई नहीं है तो वो कर रहा है हियरिंग के अंदर अपील। अब हियरिंग से भी अगर सेटिस्फाई नहीं है, फर्स्ट टाइम पे पब्लिक हियरिंग ऑफिसर से भी अगर वो उसके बेसिस पे भी उसने भी जो सपोर्ट किया, जो भी हेल्प प्रोवाइड की, उससे भी अगर वो संतुष्ट नहीं है तो वो अपील कर सकता है एपेलेट ऑफिसर के सामने। और आप देखोगे जो एपेलेट ऑफिसर होगा, अपील जिसके सामने आप कर रहे हो, वो पाँच हज़ार रुपये तक का फ़ाइन लगा सकता है जो भी ऊपर पब्लिक हियरिंग ऑफिसर है उसके लिए। ठीक है, तो ये कहीं ना कहीं एम्पावरमेंट की बात यहाँ पर की जा रही है सिटीजन्स की। आप देखो कि सिटीजन्स को ये प्रॉपर अपॉर्चुनिटी दी जा रही है कि उनके ग्रीवेंसेस को सुना जाएगा और सही से उनको एड्रेस भी किया जाएगा। तो ऐसे में उनके घर के आसपास में ही हो जाए ऐसी व्यवस्था, उससे बढ़िया क्या हो सकता है। तो ऐसे में देखो ग्राम पंचायत लेवल पे तो पटवारी और ग्राम सेवक, इनको ये चीज़ डेजिग्नेटेड कर रखी है, इनको डेलीगेट कर रखी है कि भाई ये काम अब आपको करना है। ठीक है, इसी तरीके से आप देख सकते हो तहसील लेवल पे तहसीलदार को अपॉइंट कर रखा है, या तहसीलदार को ही ये ड्यूटी दे रखी है कि भाई आपका काम ये रहेगा कि कहीं पर भी पब्लिक हियरिंग की बात आए तो आपको इस एक्ट के तहत अपनी जिम्मेदारियां पूरी करनी होगी। पंचायत समिति लेवल पे बीडीओ होता है, सब डिवीज़न लेवल पे एसडीओ होता है, डिस्ट्रिक्ट लेवल पे एसडीएम एंड डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर, दोनों में से कोई भी हो सकता है। जिला परिषद की बात करो तो चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर होगा, और म्युनिसिपैलिटी मतलब नगर पालिका में हो तो एग्जीक्यूटिव ऑफिसर होगा। म्युनिसिपल काउंसिल की अगर बात करें तो कमिश्नर हो सकता है, म्युनिसिपल कॉरपोरेशन की अगर बात करें तो वो हो सकता है चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर। ठीक है, इसी तरीके से डिवीज़न की बात करें संभाग की, तो वहाँ पर एडिशनल डिवीज़न कमिश्नर भी हो सकते हैं, डिविजनल ऑफिसर्स भी सारे हो सकते हैं। तो ओवरऑल बात क्या गई कि कैसे भी करके आपके पास में जो नियर बाई अप्रोच में आते हैं वहाँ पर जाकर के आप अपनी एप्लीकेशन डाल सकते हो कि भाई हमारी ये पीड़ा है, हमारी इस पीड़ा को समझो। अब देखो इसमें तीन लेवल पे आप अपनी रिक्वेस्ट कर सकते हो। फर्स्ट लेवल तो है कि आप अपनी कंप्लेन को रजिस्टर करोगे एक प्लेन पेपर पे, और पेपर में भी एक प्रीस्क्राइब्ड फॉर्मेट होगा कि हाँ जी इस फॉर्मेट में आप अपनी कंप्लेन डालो। ठीक है, और वो आप इंफॉर्मेशन सेंटर जो भी अलोकेटेड होगा वहाँ पर जाकर के अपनी डिपॉजिट कर दोगे एप्लीकेशन को, और वहाँ से रिसिप्ट ले लोगे। अब जो पब्लिक हियरिंग ऑफिसर है वो देखो या तो सुनवाई करेगा या उस मुद्दे को सुनने के बाद में पंद्रह दिन के अंदर अंदर डिस्पोज कर देगा कि बात यहीं पे निस्तारित होती है, ख़त्म हो गया मुद्दा, अब आपको जो भी चाहिए वो चीज़ आपकी कंपनसेट कर दी गई है, अब आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। अब मान लो कि पब्लिक हियरिंग ऑफिसर जो है वो मना कर दे कि भाई मैं कुछ सुनने वाला नहीं हूँ आपकी, ठीक है, तो ऐसी परिस्थितियों में उनको कारण को लिखित में देना पड़ेगा, रीज़न इन राइटिंग लिखा हो, लिखित में देना पड़ेगा कि किस वजह से वो कंप्लेन को रिजेक्ट कर रहे हैं। अब एक बार कंप्लेन अगर रिजेक्ट हो गई या फिर जो भी वर्डिक्ट यहाँ पे या जो भी इंफॉर्मेशन या सर्विसेज या फिर जो भी हियरिंग यहाँ पर की गई है पब्लिक हियरिंग ऑफिसर के द्वारा, उससे अगर एप्लीकेंट संतुष्ट नहीं है तो वो अपील कर सकता है पब्लिक हियरिंग ऑफिसर के अगेंस्ट में, ठीक है, चाहे वो अच्छा वो भी कितने दिन के अंदर अंदर कि तीस दिन के अंदर अंदर है, मतलब हो गया ये, आप देखो यहाँ पे कि पंद्रह दिन का टेन्योर तो हो गया, पंद्रह दिन के अंदर अंदर पब्लिक हियरिंग ऑफिसर को अपनी तरफ से वर्डिक्ट देना पड़ेगा, या तो सुनवाई कंप्लीट कर ले या मुद्दे को वहाँ पर रफा दफा करे, एकदम मैटर को सॉर्ट आउट करके। और अगर ये काम इनको पंद्रह दिन के अंदर अंदर करना है, फिर भी अगर वो तीस दिन के अंदर भी काम नहीं करे तब जाकर के आप फर्स्ट अपील रजिस्टर करा सकते हो। तो वैसे तो देखो नॉर्मल टाइम तो क्या है पंद्रह दिन के अंदर अंदर, और पंद्रह दिन में अगर नहीं होती है आपकी प्रॉब्लम सॉर्ट आउट, वहाँ पर आपकी सुनवाई नहीं हो पा रही है वहाँ पे, तो आपके पास में आप जिस दिन आपने एप्लीकेशन दी उस दिन से तीस दिन तक का आप वेट करोगे और फिर उसके बाद में फर्स्ट अपीलेट अथॉरिटी के सामने अपील कर दोगे, और फर्स्ट अपीलेट अथॉरिटी को इक्कीस दिन के अंदर अंदर अपील को डिस्पोज करना पड़ेगा, वहाँ पर अपना डिसीजन देना पड़ेगा। तो ये एक प्रोविज़न आगे आ गया। फिर इसके बाद में थर्ड लेवल आता है, तो थर्ड लेवल में आप देखो कि अपीलेट अथॉरिटी फर्स्ट जो थी उसके वर्डिक्ट से, उसके डिसीजन से भी आप खुश नहीं हो, और उन्होंने भी तीस दिन के अंदर अंदर, मतलब जब से आपने अपील की तब से तीस दिन के अंदर अंदर आपकी कोई सुनवाई नहीं की, तो ऐसे में आप अब उस अपीलेट अथॉरिटी के ऑर्डर या उसने जो भी एक्शन लिया है उसके अगेंस्ट में सेकंड अपील दायर कर सकते हो। तो ऐसे में अपील का प्रोविज़न भी यहाँ पर दिया हुआ है। तो ऐसे में अपील का टेन्योर तीस दिन का तो सेकंड लेवल पे हो गया, तीस दिन का फर्स्ट लेवल पे, ऐसे साठ दिन का टाइम यहाँ पर आपको मिल जाता है। साठ दिन के अंदर अंदर आपकी सुनवाई प्रॉपरली कर ली जाती है, ठीक है। अब ऐसे में देखो कि एक तो हमारे Rajasthan public service guarantee act 2011, एक है Rajasthan public hearing rights act 2012। इन दोनों को अगर right to information act of 2005 के साथ में देखो तो ये सिटीजन्स को एम्पावर कर रहे हैं कि नहीं। तो ऐसे में सरकार की अकाउंटेबिलिटी और ट्रांसपेरेंट मैनर में सरकार को आप काम करने के लिए मजबूर कर दोगे। तो यही चीज़ है कि गवर्नेंस जो है वो अच्छी हो, एथिकल मैनर में सही से परफॉर्म की जा सके, समझ गए। तो उस परिस्थिति में ये Legal Rights प्रोवाइड किए गए हैं राजस्थान के जो रेजिडेंट्स हैं उनके लिए, ठीक है। तो ये एक इनोवेटिव तरीका है और एक ये वाकई में राजस्थान एक हार्बिंजर हार्बिंजर की तरह काम करता है। हमेशा पायनियर भी बोलते हैं हार्बिंजर्स को, जो शुरुआत करने वाले स्टेट्स में से एक होते हैं। तो राजस्थान इस लिस्ट में हमेशा आगे आता है, ठीक है। जन सुनवाई से रिलेटेड देखो या फिर आप कोई भी नया इनोवेटिव काम करना हो, ठीक है, जिसमें कि सरकार की अकाउंटेबिलिटी फिक्स करनी हो, ट्रांसपेरेंट मैनर में काम करना हो, राइट टू इन्फॉर्मेशन एक्ट को इम्प्लीमेंट करना है, राइट टू एजुकेशन एक्ट को, मतलब लोगों को, या फिर आप कहो कि जो सबसे ज़्यादा वल्नरेबल सेक्शन है या मार्जिनलाइज सेक्शन है, जैसे कि फीमेल हो गई, या फिर जो बैकवर्ड क्लास के लोग हो गए, S C S T community के लोग हो गए, पुअर्स हो गए, इनके लिए राजस्थान सरकार के द्वारा इस तरीके के कदम उठाए जाते हैं जिससे कि गवर्नेंस अच्छी हो, ठीक है ना। तो ये हमने देखी Legal Rights से संबंधित पॉइंट। अब एक से दो वीडियोस और आएंगे जिसमें हमारा फिर पॉलिटिकल एडमिन, ये जो Rajasthan Polity का पूरा सेगमेंट है वो कवर हो जाएगा, ठीक है। नोट्स के लिए मैं अपडेट कर दूंगा, अभी तक जो नोट्स अवेलेबल हैं उसके लिए टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करो, लिंक वहाँ पर, सॉरी टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, वहाँ से ज्वाइन कर लो। और साथ में आप जो वहाँ पर पिंड मैसेज, उस पिंड मैसेज को फॉलो कर लोगे तो आपके लिए आसानी रहेगी नोट्स को लेने में, ठीक है। और नोट्स अगर आप खुद अपने हाथों से बना रहे हो तो ये बहुत ही अच्छी बात है, ठीक है। Thank you.